आ गया है बीकानेर के हिंदी का पेपर कक्षा 10 के अर्द्धवार्षिक परीक्षा का। प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का चैनल पर हार्दिक स्वागत है। मैं चंद्र सिंह आज आपको इस कक्षा 10 के ओरिजिनल हिंदी पेपर का हल बताने वाला हूं। ये बीकानेर का पेपर आया है। प्यारे विद्यार्थियों, आप बीकानेर में अपने किसी भी निजी व्यक्ति से फ़ोन करके पूछ सकते हैं। ये ओरिजिनल पेपर है, क्योंकि कक्षा 10 का हिंदी का पेपर हो चुका है, इसलिए ये ओरिजिनल पेपर है। प्यारे विद्यार्थियों, प्रश्नों को पढ़ना शुरू करें उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटे का निशान दबाकर ऑल बटन पर भी क्लिक करते हुए अन्य साथियों को शेयर कर दीजिए। क्या पता आपकी भी परीक्षा में ऐसे प्रश्न पत्र या ऐसे प्रश्न आ सके। और पेपर का पूरा पैटर्न बीकानेर से, मान लो कि आपका निदेशालय, शिक्षा निदेशालय बीकानेर से और बीकानेर से जारी हुआ पेपर का ही आधार मानकर अन्य लोग पेपर बनाएंगे। पहला प्रश्न है, हम देहरादून घूमने के रेखांकित शब्द का सही पद परिचय है। अब अगर बात करें इस प्रश्न की तो भाई ये प्रश्न तो गलत है, क्योंकि इसमें तो कोई रेखांकित पद ही नहीं है। ठीक है, अगर हमको अंडरलाइन कर दिया तो हम तो उत्तम पुरुष है, लेकिन ये विशेषण नहीं है। तो कहने का मतलब पहला प्रश्न गलत है बीकानेर वालों का, पहला प्रश्न ही गलत है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 2, निम्नलिखित में से किस शब्द में परा उपसर्ग नहीं है? परामर्श, पराक्रम, प्रभव, परायण। तो इनमें से किस के अंदर नहीं है प्यारे विद्यार्थियों? आपके परायण में नहीं है। किस में नहीं है? परायण में नहीं है। तो द उत्तर है। दूसरे का उत्तर क्या आपका? द है। प्रश्न नंबर 3 देखो, निम्नलिखित में से किस शब्द में इत प्रत्यय प्रयुक्त नहीं हुआ है? कलंकित में इत है, आनंद इत है, पुष्प इत है, लेकिन ये बीच में है ना स इंसानियत, इसमें इत प्रत्यय नहीं है। तो प्यारे विद्यार्थियों आपका हो गया स। पहला गलत है, दूसरे का द और तीसरे का स। चौथा क्या है? घाट घाट का पानी पीना। लोकोक्ति का अर्थ है बहुत मेहनती होना, बहुत अनुभवी होना, बहुत प्यासा होना, इनमें से कोई नहीं, तो यह बहुत अनुभवी होना। क्या उत्तर है इसका? ब है, द स और इसका हो गया ब। पांचवा, छाती पर मूंग दलना। मुहावरे का अर्थ है, कहते हैं तू मेरी क्यों छाती पर मूंग दल रहा है? घबरा जाना, परिश्रम करना, परेशान करना, दुखी करना। हाँ, ये छाती पर मूंग दलना भाई परेशान करना होता है, ठीक है ना। क्या होता है? परेशान करना होता है। अब देखो स हो गया। अब थोड़ा ये भी है दुखी, अच्छा दुखी होना नहीं है भाई, हाँ दुखी करना होता है, दुखी होना नहीं है, ठीक है। परेशान करना सही उत्तर है आपका, ध्यान रखो। दूसरे का द, तीसरे का स, चौथे का ब और पांचवें का स। पहला प्रश्न गलत है ही। अब आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 6 से लेकर 10 तक आपके क्या पूछे गए हैं? रिक्त स्थान पूछे गए हैं। क्या पूछे गए हैं? रिक्त स्थान 6 से 10 तक। बाल गोविंद भगत कद के गोरे चिट्टे आदमी थे, लंबे कद के या मंझले कद के थे? वो मंझले कद के थे, ठीक है ना।
प्रश्न नंबर सात, मूर्ति की आंखों पर सरकंडे से बना हुआ चश्मा रखा हुआ था या कांच से बना हुआ? सरकंडे से। प्रश्न नंबर आठ, तप्त धरा जल से फिर उष्ण कर दो या फिर शीतल कर दो। तो देखो भाई पहले से तप्त है उसको उष्ण थोड़ी करना है, शीतल करना है तो शीतल हो जाएगा। नो। पिताजी हमें बड़े प्यार से तारकेश्वर नाथ कहकर पुकारते थे या भोलेनाथ कहकर पुकारते थे? तो भोलेनाथ कहकर पुकारते थे। प्रश्न नंबर दस, दोनों खीरों के सिर काटे और उन्हें गोद कर झाग निकाला। दोनों केलों के सिर काटे और उन्हें गोद कर झाग निकाला। तो ये आपके खीरे हैं, क्या है ये? खीरे। तो ये हो गए आपके रिक्स्तान वाले। प्यारे विद्यार्थियों, हिंदी के व्याख्याता के द्वारा इन प्रश्न पत्रों का हल किया गया है। बीकानेर जिले का ओरिजिनल प्रश्न पत्र है। क्या पता ऐसा प्रश्न पत्र आपके भी एग्जाम में आ जाए। आप तो केवल इसे अभ्यास प्रश्न पत्र मान के ही पढ़े। प्रश्न नंबर ग्यारह, हम पांच भाई बहनों में सबसे छोटी थी मैं। अब देखो यहाँ से ग्यारह से लेकर पंद्रह तक आपको क्या करना है, सत्य और असत्य की पहचान करनी है। किसकी? सत्य और असत्य की पहचान। हम पांच भाई बहनों में सबसे छोटी थी मैं, ये बात कोई लेखिका कहती है, ये वाक्य क्या है? सत्य है। दूसरा है, कृष्ण ने गोपियों को योग संदेश देने अक्रूर को भेजा। तो भाई अक्रूर जी को नहीं भेजा था, उद्धव जी को भेजा था, उद्धव को भेजा था, तो ये गलत हो गया ना। प्रश्न नंबर तेरह देखो, लेखक ने सांप से डरकर अपनी माता के अंचल में शरण ली, ये बात तो सही है, डर गया भाई आपका लेखक। प्रश्न नंबर चौदह, कामायनी की रचनाकार नागार्जुन है। नागार्जुन नहीं है भाई, कामायनी के रचनाकार जयशंकर प्रसाद है, तो ये आपका उत्तर गलत हो गया। प्रश्न नंबर पंद्रह, शिव धनुष के भंग हो जाने पर परशुराम जी क्रोधित हो गए, भयंकर क्रोधित हो गए। बिल्कुल सही उत्तर है भाई, बिल्कुल सही उत्तर है। तो देखो ग्यारहवां सत्य, बारहवां असत्य, तेरहवां सत्य, चौदहवां असत्य और पंद्रह फिर सत्य। प्रश्न नंबर सोलह की तरफ बढ़ते हैं। देखो आगे अब चले जाते हैं, ये छोटे प्रश्न हैं सोलह से लेकर बीस तक। जयशंकर प्रसाद को आत्मकथा लिखने के लिए किसने आग्रह किया था? उनके काफी मित्र थे और मित्रों में उनके जो साथी लेखक मित्र थे ना, उन्होंने आग्रह किया था कि भैया आप आत्मकथा लिखिए। प्रश्न नंबर सत्रह, लेखिका मन्नू भंडारी बचपन में कैसी दिखती थी? लेखिका मन्नू भंडारी बचपन में कैसी दिखती थी? ये काली दिखती थी, दुबली दिखती थी और मरियल दिखती थी। तो लिख देना, लेखिका मन्नू भंडारी बचपन में काली, दुबली तथा मरियल सी दिखती थी, ऐसी थी भाई मन्नू भंडारी। प्रश्न नंबर अठारह, नवाब साहब ने आम आदमियों की तरह खीरा क्यों नहीं खाया? नखरे थे भाई, नवाब साहब थे तो नखरे तो होने ही थे।
नखरे, तो ये कह सकते हैं अपने खानदानी नखरे, नखरे मतलब खानदानी रवैया अपनाया था, इसलिए उन्होंने खीरों को फेंक दिया कि हम बड़े हाई फाई लोग हैं, थोड़े बहुत खाते हैं बाकी फेंक देते हैं, इसलिए खीरा नहीं खाया। प्रश्न नंबर 19 देखिए, उत्साह कविता में निराला ने बादल को किसका प्रतीक बताया है? उत्साह कविता में निराला ने बादल को किसका प्रतीक बताया है प्यारे विद्यार्थियों? नवजीवन का। किसका बताया है? नवजीवन। एक मिनट प्यारे विद्यार्थियों, इस प्रश्न को देखते हैं दोबारा। तो हम प्रश्न पढ़ रहे हैं, उत्साह कविता में निराला ने बादल को किसका प्रतीक बताया? तो क्रांति का प्रतीक बताया था। किसका प्रतीक बताया था? क्रांति का। प्रश्न 20, लेखक के पिता आटे की गोलियां किसे खिलाते थे? लेखक के पिता आटे की गोलियां किसे खिलाते थे? लेखक के पिता आटे की गोलियां हैं वो मछलियों को खिलाते थे, ठीक है ना। लेखक के पिता आटे की गोलियां हैं वो मछलियों को खिलाते थे। देखो बीस उन्नीसवां केवल सीधी क्रांति नहीं है, नवजीवन क्रांति, ठीक है ना, नवजीवन क्रांति। उत्साह कविता में निराला ने बादल को नवजीवन क्रांति का प्रतीक बताया है। और बीसवां मछलियां, आटे की गोलियां लेखक के पिता किसको खिलाते थे? मछलियों को खिलाते थे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है इक्कीस नंबर, कवि प्रसाद आत्मकथा लिखने से क्यों बचना चाहते थे? अब ये बड़ा प्रश्न आ गया भैया, आप अपनी पुस्तक में देख के कर लेना। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न कौन सा है? प्रश्न नंबर 22 बीकानेर का ओरिजिनल पेपर है प्यारे विद्यार्थियों। प्रश्न नंबर 22, सुतो व्याधो हमको ले आइए पंक्ति में गोपियों ने व्याधि किसे माना और क्यों? कस्बे के मुख्य चौराहे पर लगी नेताजी की मूर्ति हवालदार साहब को अधूरी क्यों लगती थी? चौबीस किन कारणों से लेखिका मनु भंडारी के मन में हीन भावना घर कर गई थी? 25 मुनि परशुराम ने लक्ष्मण के बारे में विश्वामित्र से क्या कहा? कहा ये बालक बड़ा चप्पल है, इसको मेरी नज़रों से बाहर कर दो, नहीं तो मैं मार दूंगा, काट दूंगा। अपनी किताब में देख लेना भाई। प्रश्न नंबर 26, बाल गोविंद भक्त के संगीत को लेखक ने जादू क्यों कहा? नवाब साहब ने खीरे को खाने योग्य कैसे बनाया? नखरे करके। 28, राम लक्ष्मण परशुराम स्वाद पाठ में किन किन जीवन मूल्यों को अपनाने का संदेश दिया गया है? तो प्यारे विद्यार्थियों, ये प्रश्न आप अपनी पाठ्य पुस्तक में देख लेना, ठीक है ना। आगे है प्रश्न नंबर उनतीस। प्रश्न नंबर उनतीस क्या कह रहा है भाई प्यारे विद्यार्थियों? प्रश्न उनतीस कह रहा है जयशंकर प्रसाद का संक्षिप्त कवि परिचय लिख दीजिए। और तीसवें उत्साह कविता में निहित केंद्रीय भाव को स्पष्ट कर दीजिए, अथवा लेखक के अनुसार नेताजी का चश्मा कहानी का उद्देश्य क्या है। इकतीस निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है। प्लास्टिक की थैली पर्यावरण को खतरा है, ठीक है ना। अब इसको आप इसकी पहले प्रस्तावना लिखो, प्लास्टिक कचरे का प्रसार लिखो, प्लास्टिक थैली में पर्यावरण प्रदूषण लिखो, प्लास्टिक थैली पर प्रभावी प्रतिबंध उपसंहार लिखो। और यह नहीं लिख सकते तो खैवाला लिख दीजिए। Rajasthan में गहराता जल संकट, प्रस्तावना, जल, जल संकट की स्थिति, कारण, समाधान हेतु सुझाव, उपसंहार लिख दो। ये नहीं लिखोगे तो आप बेरोजगारी लिख दो भाई, बेरोजगारी समस्या समाधान, प्रस्तावना, बेरोजगारी की समस्या, रोजगार घटने के कारण, बेरोजगारी दूर करने के उपाय, उपसंहार। और अंतिम है घ, मोबाइल फोन वरदान है या अभिशाप, इसकी प्रस्तावना, लाभ हानियां, उपसंहार लिख दो। प्यारे विद्यार्थियों, ये पेपर यहाँ पर कंप्लीट हुआ। यदि ये पेपर आपको पसंद आया है ये वीडियो, तो आप इसको लाइक करें। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटे का निशान दबाकर ऑल बटन पर क्लिक करते हुए अपने अन्य साथियों को शेयर भी कर दीजिए। बीकानेर जिले का ओरिजिनल प्रश्न पत्र है, इसकी पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक है हमारे डिस्क्रिप्शन में नीचे दिया गया, वहां से आपको मिल जाएगा। अन्य प्रश्न पत्र हमें जो भी मिलेंगे वो प्रश्न पत्र मैं आपके इस चैनल पर अपलोड कर दूंगा। आप देख सकते हैं ओरिजिनल प्रश्न पत्र भी और मॉडल प्रश्न पत्र भी। जैसे भी हमारे पास प्रश्न पत्र आएंगे हम आपके चैनल पर अपलोड कर देंगे। बच्चों तब तक के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।